आज मैं सुनाती हूँ एक कर्म फल की कहानी। महाभारत के युद्ध के बाद धृतराष्ट्र ने श्री कृष्ण से पूछा कि मेरे सौ पुत्र थे, सौ के सौ मारे गए और मेरी आँखों के सामने ऐसा क्यों हुआ? तो श्री कृष्ण ने जवाब दिया कि पचास जन्म पहले तुम एक शिकारी थे और तुमने एक पक्षी को मारने की कोशिश की, वो उड़ गया और तुमने गुस्से में उसके घोंसले से उसके सौ बच्चों को बड़ी बेरहमी से मार दिया था। तो फिर धृतराष्ट्र ने पूछा कि फिर पचास जन्म के बाद क्यों ये मेरे को भोगना पड़ा है? तब श्री कृष्ण ने कहा था कि सौ पुत्र पाने के लिए बहुत पुण्य चाहिए होता है और पचास जन्मों तक तुम वो पुण्य कमा रहे थे। तब उस पुण्य के बाद तुम्हारे सौ पुत्र हुए और फिर उन सौ पुत्रों को तुम्हारे सामने मारा गया और तुम देखते रहे। इसी तरह जैसे गाय अपने बछड़े को सौ पशुओं के बीच में पहचान लेती है, उसी तरह कर्म फल भी इंसान को पहचान लेता है, ढूंढ लेता है। और जैसे रास्ते पर लाखों लोग चलते हैं, लेकिन कोई एक मार, लाखों लोग रास्ते पर चल रहे होते हैं, लेकिन कोई एक मारा जाता है, वो कोई संयोग नहीं होता, वो कर्म फल है। और कर्म फल हमेशा इंसान को ढूंढ ही लेता है। तो कर्म हमेशा इंसान को अच्छे करने चाहिए, क्योंकि कर्मों का फल देर से ही सही मिलता ज़रूर है। कर्मों के फल से कभी भगवान भी नहीं बच पाए तो इंसान कैसे बच सकते हैं। और कर्म फल जो भीष्म पितामह का भी एग्जाम्पल है कि उन्होंने भी जो बाणों की सैया पर लेटे रहे थे, वो भी उनका कर्म फल ही था। इसकी इसको मैं अगली उसमें बताऊंगी इसके बारे में, भीष्म के कर्म फल के बारे में। अभी आप ने जो जाना है इससे आप सीखें कि कर्मों को हमेशा अच्छा रखना चाहिए, क्योंकि कर्म फल हमें मिलता ज़रूर है, कभी भी मिले मिलेगा ज़रूर। कर्म फल से कोई नहीं बच सकता, कोई भी नहीं। तो हमेशा अपने कर्म अच्छे रखें, अच्छे काम करें, किसी का दिल ना दुखाएं, किसी को वो नुकसान ना पहुंचाएं कि आगे जाके भोगना। कर्मों के लिए कहा गया है ना, कर्म किए जा बंदे फल देगा भगवान। ये है गीता का ज्ञान। गीता में श्री कृष्ण ने बहुत अच्छे से बताया है, क्योंकि पूरी महाभारत ही कर्मों का फल था। हर किसी के साथ, जहाँ जिसके साथ जो कुछ भी हुआ, वो सब कुछ सबके कर्मों का ही फल था। कर्मों के अनुसार ही सबके साथ अच्छा या बुरा हुआ है और इससे ना कोई बचा है ना ही कोई बचेगा। हम सिर्फ अपने कर्म सुधार सकते हैं। भगवान अच्छे कहते हैं, अच्छे बुरे कर्म करता ही क्यों है इंसान, भगवान रोकता क्यों नहीं? नहीं, भगवान रोकेगा नहीं, भगवान तो गिनता है। करते रहो। उन्होंने इंसान का शरीर दिया है, अब इसमें आके हमें क्या कर्म करने हैं, कितने अच्छे कितने बुरे, ये हमारे हाथ में है। और वो तो सिर्फ फल देंगे। हम अच्छे कर्म करके उनसे अच्छा फल भी पा सकते हैं और बुरे कर्म करके सजा भी, और इससे नहीं बच सकते। जब हम अच्छे फल का इंतजार करते हैं तो बुरे का भी करना पड़ेगा। अच्छे फल को खुश होके लेते हैं तो बुरे को भी हमें स्वीकार करना होगा। तो कर्मों पर ध्यान देना जरूरी है। फल मिलना।